कॉंग्रेस पाल्टी की ओर से देश में भारत जोडो यात्रा शुरू की जा रही है भारत जोडो यात्रा कन्या कुमरी से जम्मू तक 3570 किलोमेटर की पैदल दूरी पर होगी ये यात्रा कॉंग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहूल गांधी की अध्यक्षता में शुरू की जाएगी हरियाना विधायक गीता भुककल ने कहा है कि यात्रा 150 दिनों तक चलेगी वो नाकपूर में प्रेस कॉंफरेंस में बोल रही थी बीजेपी इस यात्रा को भारत जोडो की जगh भारत तोडो यात्रा बता रही है बीजेपी की निताओं में जैसा मैंने कहा क्या डिसेंटरिजेशन ओफ पावर है क्या उनको बोलने की पावर है जो उनको बता दिया जाता है वो बोल देते हैं ये Congress Party हमारा कोई political इसमें बहुत आजंडा नहीं है हम समाजिक तौर पर आर्थिक तौर पर देश को मजबूत करना चाहते हैं आदर्निय राहुल गांदी जी ने जिस प्रकार से ये बीडा उठाया है ये बहुत बड़ी एक इतिहासिक यात्रा है भारती जनता पार्टी क्या कहती है उससे Congress Party को कोई फरक नहीं पड़ता दूसरा हमें उनसे अपने कामों के लिए कोई certificate लेने की आवशकता नहीं है वो एक भी कारण बता दें कि जो ये भारत जोडो यात्रा Congress Party कर रही है क्या किसी बीजेपी के नेता में इतनी हिम्मत है कि लोगों के बीच में जाकर उनकी समस्याओं का सामना कर पाए क्या हमारे देश के प्रधान मंत्री जी क्या आपसे मीडिया के बंधों से क्या प्रेस वारता करते हैं या केवल वो मन की बात करते हैं क्या वो किसानों के बीच में बैठ कर वारता करते हैं क्या अगनी पत्थ जो योजना चली केवल चार साल के लिए आप अगनी वीरों को बढ़ती करेंगे और उसके बाद एक पड़ा लिखा बेरोज़गार सडकों पर जाएगा क्या ये तोड की आड में गुटाले और घपले हुए हैं क्या उनकी समस्याओं को सुनना क्या ये तोड़ने का प्रयास है भारतिय जंता पार्टी क्या कहती है उसकी परवा ना करते हुए इंडियन नेशनल कॉंग्रस राहुल गांदी जी के नेतत्तु में हम लोग ये यात्रा एक समाज एक एक एसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पितालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहां कैंपस इंडिव्यू, गाइदेंस पाइंडस्री एक्सपर्ट, प्रक्तिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फाकल्टी, परस्नल एलेडी कॉलिट स्क्वेर बिसाइड करनाट का बैंक नागपुर